पीस मापकर संकट मोचन इंट्रकॉलिक के प्रबंधत ने पेश की मिसाल लोगडाउन के कारण लिया निर्णे खबर सुल्तानपुर से है जहां दिनाग 10 जुलाई 2020 को जिस समय देश और प्रदेश में लोग कोरोना के कहर से जूज रहे हैं और लोगडाउन में लोगों की कोई आयता साधन नहीं रहा था लोग किसी तरहां से एक दुसरे की मदद से जीवन यापन कर रहे थे जहां पहले लोग अपनों की जान बचाने के लिए सोथ रहे थे कमाई कि किसी ने चिंता नहीं कि उस वैश्विक में हमारी कोरोना से जंग लड़ रहे थे जिसमें सिर्फ कुछ दिखाई पर रहा था तो केवल लोगों की मदद करना ऐसे समय में देश और प्रदेश के अंदर जिस तरह से स्कूल के फीज को लेकर कश्व कर चल रही है जहां अभिभावत स्कूल प्रबंधक में शंसे बना हुआ था तो वही एक विद्याले ऐसा भी है जिसमें फीज माँक करते हुए पूरे देश वप्रदेश में एक मिसाल पेश की है कौन से स्कूल में जाते हैं? संकर मोचल इंतर कालज का यह और ना सुनता तू कौन से क्लास में है? ठर्डे आप पास भी हुए है, इस्कूल के तर्फ से आपको क्या क्या मिला है? फाइकिल और एक मेडल और भी बच्टो क मिले को है? हूँ क्या क्या मिलोगा और बच्टो को? पाइकिल और लेक्ता पास हो जाने के बाद? हूँ इस्कूल की फीच भी माफ ही है? हूँ हमारा नाम सुर्वें परताप सिंग मैं शंकर मोचन विद्यालय इंटर कालिज का मेनेजर हूँ और संकर मोचन विद्यालय का नाम रखने के पीछे हमारा सुर्वाती जो दौर था जब हम छोटे थे बच्चपन का दौर था उस दौरान ही हम पांच-छे साल के उम्र से ही संकर मोचन मंगलवार के दिन बाबा के नियूरता में मदबरत रहता था हमेशा जब भी हमारी सामने कभी कोई समश्चाय आती थी मैं उनका नाम सुमेर लेता था तो मेरी समश्चाय समधान हो जाती थी और इच्छाओं भी हमारी हमेशा पूरी करते रहें इस वज़ा से जब में बढ़ा हुआ तो उनहीं के नाम से अक्सर लोग अपने बाब बुर्खों के नाम से विद्याले रखते हैं लेकिन हमारे मन में ये था कि अगर इनका नाम रखेंगे तो ये विद्याले हमेशा इमानदारी निश्चा के साथ बच्चों के परिस्रम के अनुसार उनके भविस को उज़ल करता रहेगा आम ने कुछ महिने के ऐस्पाप किया है टीचरों पर भियावक पर कुछ फर्रक न कुछ महिने कि आम रखेंगे के आम ने कृत बच्च context एया है लगवक इतनी महीने के विद्या एक थी इस महत tutti लगवग 21 लाग रुपए की फीस हमने माप किया है और इसके लिए हमने सभी अपने टीचर से मैंने राय लिया और सभी टीचर ने कहा कि ठीक है सर बिलकुल माप कर दिया जाए और उनकी तरब से पूर रूप से हमें यह कहा गया कि इस संकट की घड़ी में जो पूरा बिश स हम नहीं करेंगे जो भी समस्यानों निर्याकर करता रहेंगा आगे परेल एक होता है beet इस कि यह क्या आप्रेल या ये सद्वकारी बुला लेते हैं अज्या जोगर चुकि हम चाहते हैं बच्चों को प्रुसकार देने वाला जो भी वेक्तों इतना प्रभाव चाली हो कि बच्चे उसको देकर उसके जैसा बनने के लिए उनके मन में प्रेरणा आए इस वज़े से पहले तो संडे की दिन फ्रेंटर का और सबको एक रेंजर साइकल . जो बच्चा जसे प्राइमरी सेक्षन में या जूनियम घू भी टाप करता है जो टोटल टापर होता विखेट गेम्स में भी तमाम जो है राष्टी ए मत गेम्स भी आवजित किया उससे भी संबंदित जो लोग उसे पार्टिसिपेट करते हैं उनको भी उसी दिन प्रोस्कित किया जाता है लगभग आप मार चली एक तीन से चार लाग रुपए का प्रोस्कार हमारे यहां साल म जब कि भारत सरकार और राज सरकार जो भी प्राइवेट विद्याले उनको कोई भी मदद नहीं कि जाती है लेकिन इसके बावजूद भी आप सभी जानते हैं पूरा विश्ट पूरा विश्ट उचाहता है और चाहता कि आनिवार रूप है सभी को सिच्चित होना है जबक जब कि हमारे आसपास में देखता हूं हमारे अहां सरकारी विद्याले प्रामरी जहां 50 बच्चे मुश्किल से 100 बच्चे होना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है जब कि वहां उन 50-100 बच्चों के लिए सरकार 2-5 लाग रुपे महीने खर्ष कर रही है और इस सिथी क्या है क उन बच्चों में हमारे बच्चों में जमीन आसपान का अंतर होता है कि हमारे बच्चे बेहतर होते हैं उनसे का भी तो हम गवर्मेंट से ही चाहते हैं कि ठीक है हमेशा हम आपकी मदद करते हैं आज भी कोरोना की महामारी में हम विद्याले परिवार हमारे वालेंटियर हम जैसा भी हम सभी का सहयोग चाहें, हम सभी लोग करने के लिए तयार है, चाहे जिस जगह ड्यूटी लगाना हो या फिर कहीं पर भी आर्थी गूरूप से तो हम लोग अपने सिक्षा की बहुत मदद कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हम लोग पीछे टहीं हटने वालों में से हैं, जहां पर भी आप हमारी जरोज समझें, हम लोग आपकी मदद करने के लिए तयार हैं।